इस यूडियो में आपको बतने वालाओ के PC या लैप्टॉप में सब्टावर को इंस्टॉल कैसे कर सकते हो तो आप पीछ करते हो PC या लैप्टॉप लेकिन उसमें कई सार जो सब्टावर की जरूरत पड़ती है तो आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना पड़ता है और आपने जो दूसरा PC से सब्टावर को पेंटराई से कोपी किया है और आपके PC में रखा है तो आपको इंस्टॉल करना पड़ता है तो PC में सब्टावर को कैसे इंस्टॉल करना है तो इस वीडियो में आपको बतने वालाओ तो इस वीडियो को पूरा दिखिए एलो फ्रेंड्स आप देखर हमारे युट्यूब चेनल कॉंसेप्ट टेकनलोजी में आपका स्वागत है तो चले इस वीडियो को में स्टार्ट करते है तो आपको आजाने सबसे पेले PC में और PC में आने के बाद आपको जिस जगह पे आपका जो सौप्टवर है इस जगह पे आपको जनाए जो आपको D-Dry में, C-Dry में तो इस जगह पे आपको जनाए लेकिन आपने जो पेंड्राय में है तो आपको पेंड्राय ऊपन करना है तो जो मारा सौप्टवर है वाई हमारा डेक्स्टोप में है एड़ोब रिडर का तो इस सौप्टवर जो सभी PC में यू ग्रीडर का सॉप्टर है वाई में ने ओपन कर दिया है और ओपन करने के बद आपको सबसे बले किसी भी जो सॉप्टर इंस्टॉल करना है तो आपको सबसे बले जना है सेट अप में तो आपको जो सेट अप फाइल है वाई ओपन करना है तो उसमें जो सेट अप फाइल है त तो ऋसमें आपको क्लिक करता हूँ ऐसे माँटाब पर पीसे में स्ट्रौल को यहां है तो मैंने सों स्राइट पर क्लिक कर दिया औरanne ah इस तरह इंटरबेस हा गया और आपको इस तरह आ जाएगा तो आपको को नेक्स्ट nos क्लिक करता हूँ तो आपको जो एकस्ट आएगा तो आपको एकस्ट पे क्लिक करता हूँ लेकिन इस सॉप्टर में जो नेक्स्ट आएगा तो मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ तो अभी देख लिजिए कि जो software वह हमारा PC में install हो रहा है तो उसमें आपको wait करना है जो सभी process है उसमें process complete हो जाएगा तो आप देख लिजे कि हमारा PC में software install हो रहा है तो इस तरह install करना है और install करने के बाद आपको जो इस तरह interface देखने को मिल जाएंगे तो आपको finish पे क्लिक करता है तो चलो में finish पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आपको इस तरह किसी भी जो software वह आपको आसांतर की PC या laptop में install कर सकते हूँ तो मारा जो software install हो गया है तो चलो मैं desktop में जाके बता देता हूँ तो अब देख लेजे के मारा Adobe Reader का जो software वह आपको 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 किसी भी जो software वह उपन कर सकते हूँ तो मैं open पे क्लिक करता हूँ अमारा जो PDF पाइल है तो इसमें पेडियो पाइल पी open कर सकते हूँ तो आपके पास किसी भी जो software है लेकिन आपको जो PC या laptop में install करना चाते हूँ तो इस तरह आपको आसांतर के शेप्टर को install कर सकते हूँ तो मैं जो सभी process था तो इस process में आपको complete बदा दिया है तो मैं उम्मेद करता हूँ कि आप लोगों ये वडियो पसंद आएगा वडियो पसंद आएगा तो वडियो को लाइक किजिए और चैनल को subscribe किजिए ठेंक्यू